कलेक्टर के अधीन आने वाले कुछ मंदिर तो विवस्त है लेकिन कुछ मंदिर ऐसे हैं जिनके रखरका और विकासकारी समय पर नहीं होते SDM कहते हैं इस समंद में सीधे कलेक्टर से बात की जाए वरतमान में शाजापूर से हुकम सिंग कराला विधायक होने के साथ साथ प्रदेश सरकार में मंत्री भी है इस प्रसिद्ध मंदर में पूजा अर्चना करने आने वाले श्रद्धालों द्वारा दीपमाला के निर्मान को लेकर कलेक्टर से लेकर शेत्रे विधायत तक को कई बार अवगत कराया गया, लकिन अब तक कोई पहल नहीं हुई, लगभग डेट साल पहले दीपमाला बराने साथ साल पहले पास हुआ था, लेकिन डेट साल पहले प्रशासन ने ताबर तोड यहां गड़ा खोदा और अजूरा काम कर छोड़ दिया, दीपमाला बनाने का कार्य शुरू किया गया था, और दुर्भाग इस बात का है, कि उस ठेकेदार के द्वारा दीपमाला को पिछ जोर सोर सालू किया गया और एक बड़ा घड़ा खोद के यहां प fij पटक दिया गया, मेला प्रारम हो गया, जब तक काम प्रारम नहीं किया गया, जब धर्म प्रेमिश जो जनता यहां पर आती है, उनने समने प्रसासनिक अधिकारयों का ध्यान इस और आकर्षित किया कि सा आज राजश्वरी माता मंदर इस दीप माला से सुशोभित हो जाएगा लेकिन उनका ये सपना अब तक अधूरा है इस सम्मंद में कई भक्तों के साथ ही मंदर पुजारी सहित लोगों द्वारा सम्मंदित अधिकारियों को अवगत भी कराया गया जिस ठेकेदार को दीप मा यहां पर लगाया गया सा ठेकेदार की उदासिंता और प्रशाशन उसको बार बार चेताने के बाद भी वह कारेचारी नहीं कर रहा है जिससे की लगातार आने वाले सद्धालों हमसे कोश्चन करते हैं क्या चीज़ बन रही है तो मेरा आपके माध्यम से प्रसाशनिक अध उसके पूर्व इसे कंप्लिट कर दिया जाए जिससे कि आने वाले समय में कारते कोईने मापे जो हम दीप अजलत करके यहां पर दीप पर्व मनाते हैं उसमें दीप मालिका का उपयोग हो सके आम तोर पर शासन से स्वीकरत कारियों को समय सीमा में पूरा कर लिया जाता है और जब मामला आस्था से जुड़ा होता है तो त्वरित कारिवाई करते हुए निर्मान कारी शुरू हो जाते हैं लेकिन राज-राजश्वरी मातामंदर में बनाए जाने वाली दीप माला को लेकर इस्थानिय शासन प्रशासन उदासी नजर आ रहा है इस समंद में SDM US मारवी से चर्चा की कोशिश की गई तो साहब का कहना है कि उनके पास समय नहीं है उन्होंने सीधे तोर पर ये कहा कि इस समंद में कलेक्टर साहब से बात करनी होगी वे कुछ नहीं कर सकते हैं जनपरतिनिद्यों और अधिकारियों की लापरवाही के चलते डेड़ साल में भी दीपमाला नहीं बनाई जा सकी गौर्दलवी की इसी महिने में नवरात्री शुरू हो रही है और उसके बाद कार्थिक प्रणीमा और दिपावली का परवभी है ऐसे में प्रशासने का परवाही पुर्वकरवया भक्तों में रोश पैदा कर रहा है खबरबादनी उसके लिए शाजापुर से आकाश शर्मा के साथ अजय शर्मा की रिपोर्ट